Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. और आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र जो भी छात्र BA 1st semester में है उनके लिए हम लेके आए बेटा BA 1st semester के लिए सोशोलॉजी का पेपर देख रहे हैं। सोशोलॉजी का सोशोलॉजी का पेपर में यूनिट नंबर थ्री में सबसे ज़्यादा मोस्ट Important question है वो समाज समाज की परिभाषा है। तो आपसे पूछेगा कि समाज की परिभाषा दीजिए, इस प्रकार का टॉपिक टॉपिक बनेगा, <clears throat> क्वेश्चन बनता है और बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ लेता है। तो मैं इस क्वेश्चन को आपको एक्सप्लेन करूंगा, आपको समझा दूंगा कि आज के बाद इस प्रकार का भी समाजशास्त्र की परिभाषा पूछे तो इस तरीके से बना बना के करके आनी है। तरीका क्या होगा देख लो, आसान तरीका है बिल्कुल। आपको अभी तक हमारे पहले देखो चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करो, पहले करो चैनल को सब्सक्राइब करो तभी वीडियो आगे बढ़ेगी, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस कर देना, घंटी जो आके बनाए, और साथ ही साथ लाइक कर देना वीडियो को, ठीक है। चलो देखो इस क्वेश्चन को कैसे पढ़ेंगे। देखो कह रहा है समाजशास्त्र समाज का, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ उस तरीके से पढ़ना है। समाजशास्त्र समाज का वैज्ञानिक अध्ययन करने वाला विज्ञान है, ठीक है। तो वैज्ञानिक जो अध्ययन है वो करने वाला विज्ञान है। और यहाँ पे यदि इसका नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो नोट्स का लिंक टेलीग्राम पर दे रखा है, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, टेलीग्राम Paper Hacker टच करेंगे तो वहां आपको सारे नोट्स वहां मिल जाएंगे, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। <clears throat> देखो समाजशास्त्र का वैज्ञानिक अध्ययन करने वाला विज्ञान है, समाजशास्त्र समाज का वैज्ञानिक अध्ययन करने वाला विज्ञान है। यहाँ पढ़ेंगे, यहाँ करने के बाद में देखो समाज साधारण बोलचाल की भाषा में हम समाज शब्द का प्रयोग व्यक्तियों के किसी भी विशिष्ट संगठन या समूह के लिए करते हैं। मतलब समाज का मतलब क्या होता है बेटा, यदि बोलचाल की भाषा में समाज का शब्द समझा जाए तो उसको व्यक्ति के किसी भी विशिष्ट संगठन, मतलब व्यक्ति का कोई गठन है या संगठन है और साथ ही साथ ये व्यक्ति का कोई ग्रुप है तो उसको हम समाज कहते हैं, ठीक है। जहां व्यक्ति निवास करते हैं और वो सब ग्रुप में मतलब ग्रुप में आ, ग्रुप में रहते हैं, समूह में रहते हैं, तो उसे हम समाज कहते हैं, ठीक है। जैसे कि हिंदू समाज हो गया, ठीक है, और आमिद समाज कह सकते हैं, ठीक है, आदिम समाज कहते हैं, मुस्लिम समाज हो गया, आदिम समाज, हिंदू समाज। तो ये क्या है, जो समाज के गठन कहते हैं, इनको ही हम समाज कहते हैं आदि, ठीक है। उसके बाद बोला गया है, अब देखो, किंतु समाजशास्त्र की भाषा में ये ये आ, ये जो सभी अर्थ एक समाज के लिए प्रयुक्त होते हैं। मतलब जितने अर्थ आपने देखे, जैसे हिंदू समाज हो गया, आर्थिक समाज, आदिम समाज हो गया, ठीक है, पाश्चात्य समाज हो गया, मुस्लिम समाज हो गया, तो जो समाज है वो समाजशास्त्र के में भाषा जो है, समाजशास्त्र की जो भाषा है उसमें सभी अर्थ, जो सभी अर्थ देखा जाए वो एक समाज के एक समाज के लिए प्रयुक्त होते हैं, ठीक है, और ना कि समाज के लिए, एक एक समाज के लिए प्रयुक्त होते हैं, ना कि समाज के लिए, ठीक है। और यह बात की जाए समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से समाज व्यक्ति का समूह नहीं है। देखो बोला गया है जो समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से है, यदि समाजशास्त्री के दृष्टिकोण से देखा जाए तो समाज एक व्यक्ति का समूह नहीं है। ये बोला गया है कि एक, ठीक है, समाजशास्त्र के व्यक्तियों का समूह नहीं है, ठीक है, समूह नहीं, बल्कि उनमें पाए जाने वाले आपसी संबंधों का एक व्यवस्था है। अब देखो, पहले उसने एक लाइन में बोला कि जो समाजशास्त्र है वो लोगों का एक समूह है, ठीक है, लोगों या व्यक्तियों का समूह है। पहले ये बोला गया उसने, देखो पहले लाइन में कि समाज, समाज का अर्थ होता है प्रयोग व्यक्ति के किसी भी विशेष संगठन या समूह के लिए होता है। तो एक समाज का मतलब होता है वो एक गठन या फिर उसका समूह है, तो उनके लिए हम क्या कहेंगे, समाज कहेंगे। लेकिन यदि बात की जाए समाजशास्त्री दृष्टिकोण से, समाजशास्त्री के दृष्टिकोण से देखा जाए तो समाज व्यक्तियों का समूह नहीं, बल्कि, बल्कि देखो उनमें पाए जाने वाले आपसी संबंधों का एक व्यवस्था है, ये बोला गया है। उसके बाद यहाँ देखो, यहाँ से फिर लिखना स्टार्ट करेंगे कि समाज की परिभाषा परिभाषित करते हुए, देखो समाज की यदि परिभाषा दी जाए तो उन कुछ वैज्ञानिक थे, कुछ शास्त्री शास्त्र थे, उन्होंने दिया, जैसे कि मैकाइवर और पेंच ने लिखा है कि समाज, समाज की परिभाषा लिखा है मैकाइवर और पेंच ने, कि अपनी भाषा में क्या बोला उन्होंने, उन्होंने कहा कि समाज रीतियों एवं कार्य प्राणियों की अधि-, अधिकार एवं पारंपरिक सहयोग की अनेक समूहों और या फिर एवं उपविभागों की तथा मानव व्यवहार की नियंत्रण एवं स्वतंत्रता की एक व्यवस्था है। उन्होंने कहा, अब देखो उसके बाद में अभी तो मैं समझा दूंगा दोबारा से, पहले ध्यान से समझ लेते हैं। उसके बाद में कह रहा है समाज और समाज सामाजिक संबंधों का एक जाल है और सदैव परिवर्तित होता रहता है। अब मैं, मैं आपको समझाता हूं, दोबारा से एक्सप्लेन करता हूं। देखो उन्होंने बोला जो मैकाइवर और पेज नाम के शास्त्री शास्त्री कह सकते हैं, समाज शास्त्री थे, ठीक है, मैकाइवर और पेज के नाम के, उन्होंने बताया अपनी भाषा में, ये विद्वान थे। अब उन्होंने बताया कुछ विद्वानों का मन अलग अलग था तो अलग अलग बता बताएंगे, लेकिन यहाँ देखो मैकाइवर और पेज ने बताया कि जो समाज रीतियों एवं कार्य प्रणालियों की अधिकार एवं पारस्परिक सहयोग की अनेक समूह एवं उपभागों की उपभागों की एवं मानव व्यवहार को नियंत्रण करने की या नियंत्रण की एक व्यवस्था है, ठीक है, नियंत्रण या फिर स्वतंत्रता की एक विशेषता है, एक व्यवस्था कह सकते हैं, एक व्यवस्था है या फिर एक विशेषता है, इस प्रकार से कह सकते हैं। विशेषता नहीं बोलेंगे, व्यवस्था है। एक व्यवस्था मतलब कि एक, एक पोजीशन है, ठीक है। और यहां बोला गया है एक स्थिति है, इस प्रकार से कह सकते हैं, नियंत्रण की एक स्थिति है। यहां बोला गया है समाज, आ, समाज सामाजिक संबंधों का एक जाल है और सदैव परिवर्तित होता रहता है। उन्होंने कहा कि जो समाज है वो सामाजिक संबंधों का जाल है, वो सदैव परिवर्तन होता रहता है। उसके बाद में एक थे गिड्स नाम के एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने विद्वान थे कह सकते हैं, उन्होंने अपनी अपनी भाषा में एक एक भाषा दी उन्होंने, समाज की एक परिभाषा दी, अपनी भाषा में दी उन्होंने। उन्होंने कहा कि समाज स्वयं का एक संगठन है। उन्होंने कहा कि समाज एक स्वयं का संगठन है और एक संगठन है। उन्होंने कहा एक संघ और एक संगठन है, ठीक है, एक स्वयं मतलब समाज स्वयं का संगठन है या एक संघ और संगठन है, ठीक है, इस प्रकार से कह सकते हैं। और औपचारिक संबंधों का योग है, साथ ही साथ औपचारिक संबंधों का भी योग है। उन्होंने कहा कि इसमें सहयोग देने वाले व्यक्ति परस्पर संबंधित है, संबंध है, मतलब कि जिसमें जो ये सहयोग देते हैं एक दूसरे को, जो लोग आपस में सहयोग करते हैं तो वो सहयोग ही क्या होता है, उन सहयोग देने वाले व्यक्ति परस्पर क्या होते हैं, संबंधित होते हैं इस चीज से, तो ये बोला गया, उसको ही समाज बोला गया है। उसके बाद उन्होंने कहा उपरोक्त परिभाषाओं से यह स्पष्ट होता है कि समाज केवल व्यक्तियों के संग्रह से नहीं बनता, कि व्यक्तियों के सहयोग मतलब संग्रह से नहीं बनता, बल्कि उनमें पाए जाने वाले उनमें पाए जाने वाले सामाजिक संबंधों से निर्मित होता है। जो उन दो उन, उन व्यक्तियों के बीच में जो संबंध, जो सामाजिक संबंध बनते हैं, निर्मित होते हैं, उनसे बनता है ये। और साथ ही साथ ये बताया तभी वो समाज बनेगा। और साथ ही साथ ये बताया कि ये सामाजिक संबंध व्यक्ति एवं समूह की आवश्यकताओं व उद्देश्य के आधार पर विकसित होते हैं, ठीक है, उद्देश्य पर विकसित होते हैं। और समाज में सभी आ, समाज में सभी व्यक्ति किसी ना किसी रूप से एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। इसीलिए विद्वानों ने इसीलिए विद्वानों ने समाज को सामाजिक संबंधों का जाल या संपूर्ण योग माना है। इसीलिए बोलता है कि जो समाज है वो सामाजिक संबंधों का जाल है, स्पष्ट करो। तो ये आपको परिभाषा आपको एक्सप्लेन करनी होगी जो मैंने आपको यहाँ बताई है। तो आप इसका नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। देखो ये आंसर है, यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए पूरा। तो ये इसका आंसर हुआ पूरा। आप स्क्रीनशॉट लेके इसको पढ़ सकते हैं या फिर नोट कर सकते हैं। तो वीडियो को लाइक कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching this video, bye bye.